गागरोन फोर्ट। गागरोन फोर्ट डोड परमार के राजाओं द्वारा निर्माण करवाया गया था गागरोन फोर्ट का। डोड परमार के राजाओं द्वारा निर्माण करवाया गया था गागरोन फोर्ट का। और डोडगढ़ और धूलगढ़ कहते हैं जिसे जिसे क्या कहते हैं? डोडगढ़ और धूलगढ़ कहते हैं। ठीक है। और बीजल देव डोड और देवेंद्र सिंह खींची चौहान, बीजल देव गौड़ को हराया और देवेंद्र सिंह खींची के बीच में लड़ाई हुई थी और बीजल देव डोड को हराया था और देवेंद्र सिंह खींची इसके अंदर जीता था। बीजल देव डोड और देवेंद्र सिंह खींची जो चौहान थे, तो बीजल देव डोड को हराया और देवेंद्र सिंह खींची जीता, तो उससे अपना अधिकार कर लिया था उसके गागरोन फोर्ट के ऊपर। फिर यहाँ पे राजा बना प्रताप सिंह खींची, बाद में राजा बना प्रताप सिंह खींची। प्रताप सिंह खींची फिर संत पीपा के नाम से फेमस हुआ। ठीक है। और उसका भाई था अचलदास खींची, अचलदास खींची। ठीक है। उसने 1423 के अंदर होशंग शाह मालवा में, होशंग शाह मालवा का आक्रमण हुआ और शिवदास गाडण की पुस्तक अचलदास खींची री वचनिका से ही अपने को इन्फॉर्मेशन मिलती है। जो होशंग शाह था मालवा का, उसने आक्रमण किया 1423 के अंदर और गागरोन का प्रथम, और उस टाइम पे गागरोन का प्रथम शाखा हुआ 1423 के अंदर। और ये अपने को इन्फॉर्मेशन मिलती है शिवदास गाडण की पुस्तक अचलदास खींची वचनिका से। फिर आता पालन सिंह। पालन सिंह पालन सिंह चौदह सौ चौवालीस के अंदर पालन सिंह चौदह सौ चौवालीस में महमूद खिलजी फर्स्ट का आक्रमण हुआ मालवा का मुस्तफ़ाबाद पर। ठीक है। और चौदह सौ चौवालीस के अंदर सेकंड शाखा हुआ चौदह सौ चौवालीस के अंदर महमूद खिलजी फर्स्ट के आक्रमण के समय, और फिर इसका नाम बदलकर उसने मुस्तफ़ाबाद कर दिया था। ठीक है। पहाड़ी दुर्ग है ये, जल दुर्ग है। पहाड़ी दुर्ग ये है क्योंकि बिना नींव के बना हुआ है, बिना नींव के। और जल दुर्ग इसलिए क्योंकि यहाँ पे काली सिंध और आहू नदी मिलती है। और परकोटा यहाँ पे बना हुआ है, जालिम सिंह झाला ने बनवाया था, जालिम कोट कहते हैं जिसे। इसके चारों तरफ़ परकोटा बनवाया था, वो उसे बनाया था जालिम सिंह झाला ने। और ये तिहरा परकोटा यहाँ पे कोटा है, चित्तौड़ फोर्ट। और क्या है, जैसे कि यहाँ पे अपन देखें तो पर्वतमाला और किला दूर से देखने पे दिखाई नहीं देते हैं। पर्वतमाला और किला दूर से देखने पे दिखाई नहीं देते। इमारतें अगर अपन देखें तो इमारतों में अगर अपन देखें तो पहली इमारत यहाँ पे मधुसूदन मंदिर है। मधुसूदन मंदिर है जो कि दुर्जन साल ने बनवाया था। दुर्जन साल था कोटा का राजा, उसने बनवाया था। दूसरी इमारत यहाँ पे देखें तो बुलंद दरवाज़ा है। बुलंद दरवाज़ा औरंगज़ेब ने बनवाया था, ठीक है। और यहाँ पे अपने संत हमी दुद्दीन की या फिर मीठे शाह की दरगाह है, मीठे शाह की दरगाह है। कोटा के राज्य की टकसाल है, कोटा राज्य की टकसाल भी यहीं पे है। गीद कराई, डेथ पेनल्टी, गीद कराई एक ऊँची सी जगह उस पर डेथ पेनल्टी दी जाती थी, गीद कराई कहते हैं उसे। चित्तौड़ फोर्ट, चित्तौड़ फोर्ट राजस्थान का गौरव है, राजस्थान का गौरव, दुर्गों का सिरमौर, दुर्गों में तीर्थ स्थल, ठीक है। इसका निर्माता थे अपने भीम, भीम पांडव, पांडवों के भीम द्वारा। और यहीं पे है भीमलत तालाब। फिर बोलता है कि चित्रांग मौर्य ने करवाया था, चित्रांग मौर्य जिसने चतरंग तालाब बनाए रखा है यहाँ पे। और कुमार, ये इंफॉर्मेशन अपने को कुमारपाल प्रबंध वीर विनोद ने इन्होंने निर्माण करवाया था। चित्रकूट, चित्रकूट भी कहते हैं, चित्रकूट कहा जाता है क्योंकि इसका निर्माण करवाया था। तो कुमारपाल अपने को चित्रांग मौर्य की इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलती है? कुमारपाल प्रबंध से, वीर विनोद से के अनुसार निर्माण। ये मेसा के पठार पर स्थित है।
मेसा के पठार पर स्थित है ये, मेसा पे, और मछली आकृति में बना हुआ है। और इस यहाँ इसको जलदुर्ग भी कहते हैं क्योंकि इसको गंभीरी और बेड़च नदी है यहाँ पे। राजस्थान का सबसे बड़ा आवासीय किला है। धावन दुर्ग को छोड़कर इसके अंदर सारी खासियत है। धानवन दुर्ग होता है रेत वाला, धानवन दुर्ग। सात विशाल दरवाजे हैं इसके अंदर और सर्पिलाकार मार्ग है। दिल्ली से मालवा गुजरात, मालवा और गुजरात जाने के रास्ते के बीच के अंदर ये पड़ता है। ठीक है, इमारतें इसके अंदर है, कुंभ स्वामी मंदिर है, श्रृंगार चौरी है, समिधेश्वर मंदिर है, अद्भुत शिव मंदिर है, सतबीस बारी है, सतबीस देवरी, एक लिंग जी का मंदिर है, कालिका माता का मंदिर है। कालिका माता का मंदिर ये सूर्य मंदिर है, ध्यान रखना कालिका माता का मंदिर। सतवीस बार देवरी, ये सत्ताईस मंदिरों से बने हुए जैनों के कुछ मंदिर हैं वो है। तुलजा भवानी मंदिर है। तुलजा भवानी मंदिर बनवीर ने बनवाई थी, बनवीर ने बनवाया था, जिसको उड़ना राजकुमार भी कहते हैं अपन। लाखोटा बारी है। एक लाख रुपए देकर अलाउद्दीन को एक खिड़की खुलवाई थी यार, एक लाख रुपए में। श्याम पार्श्व मंदिर है, श्याम पार्श्वनाथ मंदिर है। तेज सिंह की रानी जैतल दे ने निर्माण करवाया था ये। ये तेज सिंह की रानी थी जैतल दे, जैतल देवी, उसने निर्माण करवाया था ये श्याम पार्श्वनाथ मंदिर। नवलखा दरवाजा रणथंभौर में, नवलखा दरवाजा रणथंभौर में और नवलखा भंडार अपने चित्तौड़ में है।
कुंभलगढ़ दुर्ग, कुंभलगढ़ दुर्ग इसको अबुल फजल ऊंचाई सबसे ज़्यादा बताइए, ऊंचाई अबुल फजल ने। छत्तीस किलोमीटर की बाउंड्री है, आठ घुड़सवार एक साथ दौड़ सकते हैं। जेम्स टोड ने इसको एट्रुस्कन एट्रुस्कन दुर्ग के नाम से बताया है। इमारतें इसके अंदर है, जाली रानी का मालिया, दूसरी इमारतें हैं मामा देव कुंड कुंभलगढ़ के अंदर है। रणथंभौर दुर्ग आठवीं शताब्दी में चौहान राजाओं द्वारा निर्मित करवाया था रणदेव, और अंडाकार आकृति में बना हुआ है और दूर से दिखाई नहीं देता है। अबुल फजल ने इसको, अबुल फजल ने अन्य सभी किलों नंगे और इसे बख्तरबंद बताया है। और जंगल के उबड़ खाबड़ रास्ते से ऊंचाई पर स्थित है ये। और दिल्ली और मालवा, दिल्ली और मालवा मतलब गुजर, दिल्ली गुजरात मालवा के बीच में पड़ता है। इस पे जो इमारतें हैं वो है, एक तो जोगी महल है, एक सुपारी महल है, एक जोरा और बोरा है, एक अकबर की टकसाल है यहाँ पे, और पीर सदरुद्दीन, पीर सदरुद्दीन की दरगाह। अब यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के फोर्ट कौन कौन से हैं? यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अपने फोर्ट अगर देखें तो अपने गाजर चीकू आम, ठीक है, गाजर से गागरोन, जैसे जैसलमेर, रै से अपना हो जाएगा रणथंभौर, चीकू, चीकू से ची से चित्तौड़गढ़, कू से कुंभलगढ़, आम, आम से आमेर। और ये 2013 के नौ पन्ने नौम पेना की मीटिंग में वर्ल्ड हेरिटेज साइट की शामिल किया गया था 2013 के अंदर। गिरी अपना तो पता ही है, गिरी दुर्ग कौन सा होता है? गिरी दुर्ग पहाड़ वाला होता है, जल दुर्ग जल का होता है। एरण दुर्ग जो होता है वो घनघोर जंगल का होता है, एरण जंगल के अंदर होता है दुर्ग, उसे बोलते हैं अपन एरण दुर्ग। वन दुर्ग पता ही है अपने को, पारिक दुर्ग पता ही है, चारों तरफ से खाई हो पारिक, और पारिद जिसके चारों तरफ परिधि हो उसे पारिद बोलेंगे। सहाय जिसमें सहायता पहुंचाई जा सकती, सहाय और सैन्य जहाँ पे सैन्य रहते हैं वो सैन्य दुर्ग।